Hello foodies, welcome to Rasoi ka Swaad. कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं बहुत ही हेल्दी, अच्छी, फटाफट से बनने वाली रेसिपी। ये है हमारे kathal ke kabab और इनको हमने जिस तरीके से बनाया है वो बहुत ही सिंपल तरीका है। सामान भी जो इसमें लगा है, जितने भी इंग्रेडिएंट लगे हैं वो सारे ही आपके किचन में बहुत ही इजीली अवेलेबल हैं। सबके सब आपके घर में बहुत आसानी से मिल जाएंगे क्योंकि हमने इसको बिल्कुल भी किसी टीम झाम के बगैर बनाया है, बहुत ही सिंपल ढंग से। और हेल्थ बेनिफिट भी अगर हम देखने जाएं तो kathal ke kabab के बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। और जो हमने ये kathal ke kabab बनाए हैं इसको आप कई तरीके से यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको ब्रेकफास्ट में यूज़ कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो लंच और डिनर में पराठे के साथ भी सर्व कर सकते हैं। चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने कटहल को अपने बॉईल कर लिया था और काफ़ी देर पहले बॉईल किया था। जो बड़े साइज़ वाला कटहल आता है वही लीजिएगा अपने kathal ke kabab बनाने के लिए। आप देख सकते हैं कि हमारा कटहल कितना सॉफ्ट हो गया है। हल्दी और नमक डाल करके हमने इसको तीन सीटी लगा करके प्रेशर कुक कर लिया था। अब हम इसको मिक्सी जार में डालेंगे और इसका हम एकदम स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। आपको बता रही थी कि जो आप इसमें कटहल लेंगे वो बड़े साइज़ का कटहल लीजिएगा। जो छोटी वाली कटहली आती है उसमें फ्लश बहुत कम होता है तो उसका कबाब आपका अच्छा नहीं बनेगा। इसको हम बहुत अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। अगर आप जब पेस्ट अपना निकाल रहे हों और मिक्स कर रहे हों तो अगर आपको उसमें कुछ बड़ी गुठलियाँ दिखें, क्योंकि इसके बीज बड़े होते हैं, तो अगर बड़ी बीज दिखें तो उनको आप निकाल दीजिएगा, या बड़े रेशे से कुछ दिखें तो भी निकाल दीजिएगा। जो पेस्ट होगा वो बिल्कुल ही फाइन पेस्ट होना चाहिए, नहीं तो जब आप इसकी टिक्कियाँ बना रहे होंगे तो आपको दिक्कत होगी। जैसे मेरे में ये देखिए, इसको मैंने निकाल दिया था। जब आप पेस्ट बना रहे होंगे तो उसमें एक बूंद भी पानी नहीं डालना है, बिना पानी के हमको इसको पिसना है। चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। अब हम इसमें मिक्स कर देंगे दो बड़े चम्मच, जो सर्विंग स्पून होता है उससे दो बड़े चम्मच हमने सत्तू डाल दिया है। अगर आपके पास सत्तू ना हो तो आप जो प्लेन बेसन होता है उसको भी भून करके डाल सकते हैं। बस ध्यान रखिएगा कि बेसन डालने से पहले उसको भून ज़रूर लीजिएगा। ये हमने पिसा था, आपने देखा था कि हमारा जार थोड़ा गंदा है तो मैंने यही पिस करके निकाला था उसमें से, और जो पेस्ट बचा था तो उसी में मैंने फिर अपने कटहल को पिस लिया था। तो ये जो पेस्ट है इसमें है चार हरी मिर्च, एक टुकड़ा अदरक का, एक बड़ी कैरी जो आम की कच्ची कैरी होती है वो है, और आठ लहसुन की कलियां हैं। ये सारा चीज़ डाल करके एकदम अच्छा सा फाइन पेस्ट बना लिया था। पेस्ट में बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है, बिना पानी के पिसा था। फिर दो मीडियम साइज़ की प्याज ली थी, उनको बिल्कुल फाइनली चॉप करके इसमें डाल दिया है और खूब ढेर सारा हरा धनिया डाल दिया है। थोड़े से सूखे मसाले डालते हैं। एक चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, एक चम्मच हमने इसमें नमक डाल दिया है। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डालिएगा, क्योंकि हमने पहले भी नमक कटहल में डाल चुके हैं हम बॉईल करते करते टाइम, तो इसलिए थोड़ा ध्यान दे करके नमक डालना है। एक चम्मच हमने धनिया पाउडर डाला है, आधा चम्मच हमने इसमें गरम मसाले का डाला है और एक चम्मच हम इसमें भुने हुए जीरे का पाउडर डाल देंगे। सारी चीज़ों को डाल करके अच्छी तरीके से कंबाइन कर लेंगे। पहले थोड़ा चम्मच से मिक्स करिएगा, फिर उसके बाद हाथ धो करके हाथ से ज़रूर मिक्स करिएगा। हाथ से मिक्स करने से ये होगा कि आपको बैटर की कंसिस्टेंसी पता चल जाएगी। अगर आपके बैटर में ज़्यादा मॉइस्चर है, बहुत ज़्यादा स्टिकी है, तो आप उसमें थोड़ा सा बेसन या सत्तू और डाल सकते हैं। बेसन डालते टाइम फिर से रिमाइंड करा दे रही हूँ कि बेसन को भून ज़रूर लीजिएगा। सत्तू ऑलरेडी भुने हुए चने का ही पाउडर फॉर्म फ्लावर होता है, तो इसीलिए उसको भुनने की ज़रूरत नहीं है। सारी चीज़ें हमारी अच्छी तरीके से कंबाइन हो जाएं। चलिए, जब तक ये हम मिक्स करते हैं तब तक आपको हम कटहल के कुछ फ़ायदे बता देते हैं। कटहल जो है वो कैंसर के लिए बहुत अच्छा होता है, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। वैसे तो इसको एंटी कैंसरस फल भी कहा जाता है। कुछ लोग इसको फल मानते हैं और कुछ लोग इसको सब्जी मानते हैं। अगर आपको कोई हार्ट की प्रॉब्लम है तो भी आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि इसमें विटामिन बी सिक्स बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो कि आपके हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। ये जो है एक इम्यूनिटी बूस्टर भी होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट होता है, कटहल जो होता है वो एंटीऑक्सीडेंट होता है, तो ये आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को भी बहुत अच्छा रखता है। साथ ही साथ जो है कटहल से आपका जो गट का प्रॉब्लम होता है वो भी सॉल्व हो जाता है, क्योंकि इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा होता है। तो अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की बीमारी रहती है, आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है, तो भी आप कटहल को हफ्ते में एक या दो बार अपने खाने में, अपनी डाइट में ज़रूर इस्तेमाल करें किसी भी फॉर्म में। बस ध्यान रखिएगा कि जैसे हम लोग अपनी ट्रेडिशनल कटहल की सब्ज़ी बनाते हैं तो उसमें बहुत सारा मसाला डालते हैं, तो वो नहीं करिएगा। देखिए हमारा कटहल ये कबाब का मिक्सचर अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। अब इसकी हम इस तरीके से छोटी-छोटी टिक्कियाँ बना लेंगे और इसके बाद इसको हम सेक लेंगे। सेकने के लिए हमने तवा चढ़ा दिया है। बहुत हल्का सा ऑयल लगा के उसको ग्रीस करिएगा। फ्लेम को मीडियम से लो के बीच में रखिएगा और इसके बाद इसको दोनों साइड से अच्छे तरीके से क्रिस्पी होने तक हम सेक लेंगे। तो मैं आपको बता रही थी कि ये आपकी गट को भी यानी स्टमक की प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करता है। साथ ही साथ ये आप अगर आपके अंदर एनीमिया है यानी खून की कमी है तो भी आपके लिए कटहल बहुत अच्छा है, क्योंकि इसमें Iron बहुत ज़्यादा होता है। हड्डियों को बहुत मजबूत रखता है क्योंकि इसमें पोटेशियम और मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में होता है।
अगर आप थायराइड की प्रॉब्लम से ग्रसित हैं, अगर आपको थायराइड की प्रॉब्लम है तो भी आप अपने खाने में ज़रूर से इसको इस्तेमाल करिए, कटहल को यूज़ करिए, चाहे किसी भी फॉर्म में यूज़ करिए। कटहल जो है वो आपके थायराइड मेटाबॉलिज्म को जो है वो मेंटेन रखने में बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसका मतलब बहुत सारे इसके मैं आपको गुण बता रही हूँ। अगर आपको डायबिटिक हैं आप तो भी आपके लिए जो है ये कटहल जो है वो बहुत फ़ायदेमंद होता है। कटहल से आपका जो ब्लड प्रेशर है वो भी बहुत ज़्यादा कंट्रोल होता है, क्योंकि इसमें पोटेशियम बहुत अच्छी मात्रा में होता है, इसमें Iron बहुत ज़्यादा होता है, vitamin A, vitamin C, calcium, potassium, iron, magnesium, ये सारी ही चीज़ें इसमें इतनी ज़्यादा होती हैं। तो अगर आप अपनी वेट लॉस जर्नी पे भी हैं तो भी ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। Iron बहुत ज़्यादा होता है तो इसीलिए आँखों के लिए भी ये बहुत अच्छा होता है। अगर आपको कहीं दर्द हो रहा है, आपके बॉडी में इन्फ्लेमेशन की प्रॉब्लम है, तो भी आपके लिए ये जो है कटहल बहुत अच्छा है। स्किन को बहुत अच्छा रखता है क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण बहुत ज़्यादा होते हैं। बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। तो आपने देखा फ्रेंड्स कि मैंने आप लोगों को कितने सारे फ़ायदे बता दिए कटहल के, और कटहल से रिलेटेड बहुत सारी रेसिपीज़ मेरे चैनल पे आपको मिल जाएंगी, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। बातों ही बातों में आपको समझाते हुए आपने देख लिया कि हमारे kathal ke kabab बन करके तैयार हो गए हैं। लच्छे प्याज और चटनी के साथ इसको सर्व करिए। जैसे मैंने पहले ही बताया, दोनों तरह से सर्व कर सकते हैं, ब्रेकफास्ट में भी, लंच डिनर में भी, पराठे के साथ। तो होप करती हूँ कि आपको ये रेसिपी अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।